नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि एआईएमआईएम चीफ Asaduddin Owaisi का एक बयान सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल होता नजर आ रहा है, जहां उन्होंने ये कहा कि भारत को जो है कमजोर प्रधानमंत्री की जरूरत है और खिचड़ी सरकार की उन्हें जरूरत है। वहीं दूसरी तरफ Prashant Kishor ने एक और प्रहार किया है और वो भी विपक्षी एकता को
भारत के प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi को और भाजपा को 306 के करीब उनके पास एमपीज हैं। उसके बावजूद भी देश के प्रधानमंत्री शिकायत करते हैं कि सिस्टम मुझे इजाज़त नहीं देता है काम करने के लिए। भाई, पंडित नेहरू के बाद आप सबसे बड़े पावरफुल प्राइम मिनिस्टर बने हैं। दो मरतबा भारत की जनता ने आपको प्रधानमंत्री बनाया। आप आठ साल प्रधानमंत्री रहने के बावजूद भी आप कह रहे हैं कि सिस्टम मुझे इजाज़त नहीं था, तो भाई आपको कौन सा पावर चाहिए अभी, ताकि आप उन गरीबों को, उन किसानों को, उन नौजवानों को जो आज परेशान है उनके लिए कुछ कर सकें। तो बेहतर यह है कि खिचड़ी सरकार बने, कमज़ोर प्रधानमंत्री बने, ताकि देश के कमज़ोरों का कुछ फायदा हो सके।
लेकर और कहा सिर्फ साथ बैठ के चाय पीने से विपक्षी एकता नहीं हो जाती। क्या है पूरा माजरा, इसके बारे में जरा समझ लीजिए, क्या कुछ बोला गया है, क्या जो है इसके पीछे का क्या तात्पर्य था। बता दें आपको, एआईएमआईएम प्रमुख Asaduddin Owaisi देश की मौजूदा सियासत के मद्देनजर एक बड़ा बयान दे दिया है। Owaisi ने अहमदाबाद में ये कहा कि अगले लोकसभा चुनाव के बाद भारत को एक कमजोर प्रधानमंत्री की और कई दलों के मेल से बनी खिचड़ी सरकार की जरूरत है, ताकि समाज में कमजोर वर्ग को लाभ हो सके। उन्होंने कहा एक ताकतवर प्रधानमंत्री सिर्फ ताकतवर लोगों को मदद करता है। Owaisi के साथ ही आम आदमी पार्टी और bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar पर भी जमकर निशाना साधा। एआईएमआईएम सुप्रीमो ने अरविंद केजरीवाल की अगुवाई वाली आम आदमी पार्टी पर हमला करते हुए दावा किया कि वो गुजरात के सत्तारूढ़ BJP से अलग नहीं है, क्योंकि उनके उसने बिल्किस बानो मामले में दोषियों की रिहाई पर चुप्पी साध रखी है। उन्होंने कहा कि एआईएमआईएम दिसंबर में होने वाले गुजरात विधानसभा चुनाव में उम्मीदवार उतारेगी। प्रधानमंत्री Narendra Modi पर निशाना साधते हुए एआईएमआईएम सुप्रीमो ने कहा, जवाहरलाल नेहरू के बाद सबसे शक्तिशाली प्रधानमंत्री ने बेरोजगारी, मुद्रास्फीति, चीनी घुसपैठ, कॉरपोरेट कर छूट और उद्योगपतियों के बैंक ऋण के बारे में सवाल पर व्यवस्था को दोषी ठहराया है। Owaisi ने कहा कि मेरा मानना है कि देश को अब एक कमजोर प्रधानमंत्री की जरूरत है। हमने एक ताकतवर प्रधानमंत्री देखा है, अब हमें एक कमजोर प्रधानमंत्री की जरूरत है ताकि वो कमजोरों की मदद कर सके।
एक ताकतवर प्रधानमंत्री केवल ताकतवर लोगों की मदद कर रहा। देश को एक खिचड़ी सरकार की जरूरत है। खिचड़ी सरकार के आशा से विभिन्न दलों के सहयोग से बनी गठबंधन सरकार से है। जब कोई कमजोर प्रधानमंत्री बनता है तो कमजोर को फायदा होता है, लेकिन जब मजबूत व्यक्ति प्रधानमंत्री बनता है तो ताकतवर को फायदा होता है।
नीतीश जी आपसे बहुत नाराज हैं, कह रहे हैं आप BJP के लिए काम कर रहे हैं, तो बात सही है क्या?
नहीं नहीं, नीतीश जी नाराज कहाँ हैं? और नीतीश जी का एक बोलने का वो तरीका है, नीतीश जी से तो मेरे बहुत आत्मीय संबंध है।
लेकिन फिर भी वो उनका ये कहना कि आप हो सकते हैं BJP के लिए आप कर रहे हैं, तो राजनीति में तो आत्मीयता संबंध ज़्यादा मायने नहीं रखते हैं जब इस तरह के बयान आते हैं तो।
अब ये इस तरह इस, नहीं नहीं, उन्होंने इस तरह की बात कही है, लेकिन नीतीश जी के इन इन बातों को कौन सीरियसली लेगा? अभी एक महीना पहले तक तो नीतीश जी खुद ही BJP के साथ थे। अब सत्रह साल वो मुख्यमंत्री, पिछले सत्रह साल से वो मुख्यमंत्री हैं, उसमें ज़्यादातर दो तिहाई से ज़्यादा समय तो BJP के साथ ही मुख्यमंत्री रहे हैं। तो नीतीश जी किसी दूसरे के बारे में ये बताएं कि कौन BJP के साथ है या हो सकता है, तो थोड़ा वो बात हास्यास्पद लगती है, इसलिए उस पर कोई उसको महत्व देने की ज़रूरत नहीं है।
वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें Prashant Kishor की, तो Prashant Kishor लगातार जो है उनके और nitish kumar के बीच में जुबानी जंग देखने के लिए मिलती है। लेकिन bihar की राजनीति में सक्रिय होने के बाद चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor एक बार फिर से मीडिया के सामने आए, nitish kumar पर तीखा हमला बोला, जैसा कि आज के वक्त में इन दोनों के बीच देखने के लिए मिल रहा है। Prashant Kishor ने सीएम नीतीश से दिल्ली दौरे पर सवाल उठाते हुए कहा कि केवल नेताओं से मिलने और साथ चाय पीने से राष्ट्रीय राजनीति नहीं बदलती है, इसका असर कुछ नहीं होता है। उनके इस कदम से जनता के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यही नहीं, आपको याद दिला दें कि Prashant Kishor का ऐसा ही एक बयान कुछ दिन पहले भी था जब सत्ता परिवर्तन हुई थी bihar में।
तरह के नीतीश जी चले जाएंगे केंद्र में और bihar की जो बागडोर है अब tejashwi yadav आज मुख्यमंत्री संभालेंगे।
अब ये ये तो नीतीश जी को ही पता होगा, नीतीश जी से पूछिए जाके।
आपने एक बात कही है परसों कि फेविकॉल की ब्रांड एम्बेसडर बना देना चाहिए, क्यों आपने कहा ऐसा?
<laughs> नहीं, कहा इसलिए कि लोगों को ऐसा लगता है कि मुझे ब्रांडिंग की थोड़ी बहुत समझ है। हम लोग इतने दिनों से ये फेविकॉल का एक स्लोगन सुनते रहे हैं, फेविकॉल का जोड़ है नहीं टूटने वाला है। bihar में कई तरह के जोड़ जोड़ों जोड़ को हम लोगों ने बनते और बिखरते देखा। हमने देखा कि नीतीश जी कैसे BJP को छोड़ के साथ थे, फिर उसको छोड़ा, फिर उसके साथ आए, फिर छोड़ा, फिर साथ में आए। तो हर तरह के गठबंधन, हर तरह के जोड़ बने और टूटे। एक ही जोड़ है जो टूट नहीं रहा है, वो है सीएम की कुर्सी और nitish kumar जी के बीच में। चाहे कोई भी गठबंधन हो, कोई भी जोड़ हो, कोई भी जोड़ रहे न रहे, ये कुर्सी और मुख्यमंत्री की कुर्सी और nitish kumar के बीच का जो मजबूत जोड़ बना हुआ है वो अपने आप में बिल्कुल एग्जाम्पलरी है।
उसको आप देखते हैं तो आपको लगता है भाई कुछ तो ऐसी बात है, ऐसी बाजीगरी, राजनीतिक बाजीगरी जो है वो सिर्फ और सिर्फ nitish kumar ही कर सकते हैं। इसीलिए मैंने कहा कि फेविकॉल को इन्हीं को अपना ब्रांड एम्बेसडर बना देना चाहिए कि कोई जोड़ रहे ना रहे, ये जोड़ बना रहेगा, मुख्यमंत्री का चेयर और उस पर बैठे nitish kumar.
ये तो उनका टैलेंट भी हो सकता है, इतने लोग आए गए।
बिल अरे फेविकॉल भी तो यही कहता है कि हमारा ये टैलेंट है कि जोड़ हमारे प्रोडक्ट का ये टैलेंट है, प्रोडक्ट की ये खासियत है कि जिस चीज़ के दो दो चीज़ों के बीच में आप लगाकर उसको जोड़ देंगे तो वो कभी भी टूटेगा नहीं।
और उन्होंने ये कहा था कि सत्ता परिवर्तन का कोई भी असर जो है नेशनल लेवल पर नहीं पड़ने वाला है, कोई बदलाव कुछ अलग जो है देखने के लिए नहीं मिलने वाला है। Prashant Kishor ने nitish kumar के bihar के भाजपा छोड़ने और महागठबंधन में शामिल होने की बात भी कई बार कही और इसे एक बार फिर दोहराते हुए ने कहा कि राज्य आधारित घटना है, इनका अन्य राज्यों पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। उन्होंने कहा कि पहले महाराष्ट्र में महागठबंधन की सरकार थी, लेकिन वर्तमान में एनडीए की सरकार है, लेकिन इसका असर bihar पर नहीं पड़ा। उन्होंने कहा कि सीएम nitish kumar के दिल्ली दौरे को अनुचित महत्व दिया गया है और राष्ट्रीय राजनीति पर इसका प्रभाव न के बराबर होगा। bihar में उन्होंने कहा कि कुछ नहीं सुधरा है, nitish kumar कुर्सी से चिपके हुए हैं, क्योंकि Prashant Kishor ने कल जो है बयान जो है दिया था, उन्होंने कहा था कि अगर मेरे से फेविकॉल कंपनी वाले मुलाकात करने आए तो मैं उन्हें कहूंगा कि फेविकॉल कंपनी वालों को कि nitish kumar को अपना ब्रांड एम्बेसडर बना ले। कारण यह है कि सरकार किसी की भी हो, कुर्सी से nitish kumar ही चिपके हुए रहते हैं। उन्होंने कहा कि आज bihar में nitish kumar ने bihar में कोई विकास नहीं किया, bihar आज भी पिछड़ा राज्य है। nitish kumar बगैर सरकारी सुरक्षा के निकल जाए फिर भी उन्हें फिर उन्हें विकास समझ में आ जाएगा। nitish kumar 10 वर्षों से राजनीतिक बाजीगरी दिखा रहे हैं और कुर्सी से चिपके हुए हैं। कुर्सी से चिपकने से कुछ नहीं होने वाला है, धरातल पर काम उन्हें करना होगा। ऐसे में आप देख सकते हैं कि लगातार जो है इस तरीके से मामला देखने के लिए मिल रहा है। विपक्षी एकता की बात तो की जा रही है, लेकिन विपक्ष एकजुट होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। कभी mamata banerjee अपने भाषण से Congress को गायब कर देती है तो Prashant Kishor nitish kumar और उनके कुर्सी से चिपकने के वाक्यों को लोगों से साझा करते हैं, तो Asaduddin Owaisi भी अलग राह में चलते हैं और केजरीवाल को भी BJP की बी और सी पार्टी बताते हैं। तो आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि एक जो क्लैश है वो क्लैश देखने के लिए मिल रहा है। जिस विपक्ष को एकजुट करने की बात कही जा रही है वो विपक्ष आपसी जो है सहमति भी नहीं बन पाती है इनके बीच में। तो Asaduddin Owaisi का ये बयान अभी जो है उनका इस बयान पर तरह तरह की प्रतिक्रिया आ रही है, जिसमें उन्होंने कहा कि देश में कमजोर प्रधानमंत्री और खिचड़ी सरकार की जरूरत है। तो दूसरी तरफ Prashant Kishor लगातार विपक्षी एकता को अपनी जुबानी चोट से घायल करते नजर आ रहे हैं और एक के बाद एक प्रहार कर रहे हैं और nitish kumar के दिल्ली दौरे को भी बेफजूल बताते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मुद्दा क्या है और अब इस मामले पर आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।